Hello and welcome back to my channel. मैं हूं निधि तिवारी। आज हम बना रहे हैं instant bread cake. ये केक उन ओकेजन्स के लिए बहुत अच्छा है जब आपको 15 मिनट्स में ही बहुत ही यमी सा और डेकोरेटिव सा केक खाना होता है या फिर किसी के लिए ट्रीट देनी होती है।
यहाँ हम किसी भी तरीके की बेकिंग या कुकिंग नहीं करेंगे, इसलिए बच्चे भी इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। ये केक जब भी आप बनाएं तो आप इसको एक दिन के अंदर कंज्यूम करें, क्योंकि ब्रेड जो है वो थोड़ा सा हार्ड हो जाता है फ्रिज में रखने के बाद।
तो इंस्ट्रक्शंस बहुत ही ध्यान से सुने और Ingredients की लिस्ट मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, आप वहां से चेक कर सकते हैं। So let's start making instant bread cake. तो ये सारे Ingredients चाहिए हमको instant bread cake बनाने के लिए। यहाँ पे मैंने लिया है 4 ब्रेड। ब्रेड आपको फ्रेश वाला यूज़ करना है, पुराना ब्रेड यूज़ ना करें वरना केक हार्ड हो जाएगा। फिर यहाँ पे है 2 टेबलस्पून Sugar यानी शक्कर। ये मैंने लिया है फ्रोज़न Whipped Cream. ये किसी भी बेकरी शॉप में आराम से मिल जाता है। अगर वहाँ पे अवेलेबल नहीं है तो आप पाउडर वाला जो व्हिप्ड क्रीम आता है वो भी यूज़ कर सकते हैं, और अगर वो भी अवेलेबल नहीं है तो अमूल का फ्रेश क्रीम आप बीट कर सकते हैं। पर जो फ्रेश क्रीम होता है उसको बीट करने से आपको इतना अच्छा व्हिप्ड क्रीम नहीं मिलता। तो ये मैंने ले लिया है 3-4 टेबल स्पून अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से। फिर कुछ ऑप्शनल चीज़ें हैं जैसे 1 टीस्पून Vanilla essence, 2 cherries decoration के लिए, और ये एक Chocolate कंपाउंड है, ये भी डेकोरेशन के लिए यूज़ कर रहे हैं हम। इसकी जगह आप डेयरी मिल्क या और कोई सा भी Chocolate यूज़ कर सकते हैं। अब हमको शुगर का सिरप बनाना है, तो उसके लिए यहाँ पे मैंने शक्कर ले लिया है। अब उसमें मैं 2 चम्मच गर्म पानी ऐड करूँगी सेम क्वांटिटी में। मिक्स कर लेना है इसको अच्छे से, और इसमें Vanilla essence भी ऐड कर देंगे। इसको मिक्स कर लेंगे और डिज़ोल्व होने के लिए रख देंगे साइड में। तब तक हम व्हिप्ड क्रीम बना लेंगे। यहाँ मैंने 4-5 चम्मच व्हिप्ड क्रीम निकाल लिया है फ्रोज़न वाला। अब इसको हमको बीट करना है, तो मेरे पास यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक बीटर है तो मैं उससे बीट कर रही हूँ। इसको आप नॉर्मल हैंड बीटर से भी मिक्स कर सकते हैं, उसमें थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है, लगभग 10 मिनट लग जाएगा आपको उसमें। और यहाँ पे मैं इसको इलेक्ट्रॉनिक बीटर से कर रही हूँ, इसलिए यहाँ पे 2 मिनट लगेंगे। देखिए हमको इस कंसिस्टेंसी तक इसको बीट करना है। बीटर ऑफ करने के बाद जैसे ही उसको आप बाहर निकालेंगे तो इस तरीके से पीक फॉर्म होगा, और आप जब बोल को उल्टा करेंगे तो ये जो व्हिप्ड क्रीम है ये गिरेगी नहीं। तो इस फॉर्म तक हमको इसको बीट करना है। अब ये जो डार्क Chocolate कंपाउंड है ये भी मैं स्क्रेप कर लेती हूँ। तो आप पीलर से भी ये स्क्रेप कर सकते हैं और नाइफ से भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो एज वाला पार्ट होता है उसको हमको ऐसे स्क्रेप करते जाना है।
इसकी जगह पे आप स्प्रिंकलर्स भी यूज़ कर सकते हैं जो कलरफुल वाले आते हैं या चॉकलेट्स वाले आते हैं, या फिर आप Chocolate चिप्स भी यूज़ कर सकते हैं। अब इन सारे ब्रेड्स के हम साइड्स अलग कर लेंगे। तो इन साइड्स का मैं यूज़ करती हूँ ब्रेड क्रम्स बनाने के लिए, जो मैंने आपको आलू टिक्की की रेसिपी में और Noodles Cutlet की रेसिपी में ऑलरेडी बताया हुआ है। उन दोनों रेसिपीज़ की भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाली हुई है, वहाँ से आप देख सकते हैं। सारे साइड्स अलग हो गए हैं तो फाइनली अब हम ब्रेड असेंबल करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने प्लेट में ब्रेड प्लेस किया। उसके बाद हमको एक शुगर सिरप की लेयर डालनी है। तो इसको अच्छे से जेनरसली हमको डालना है ताकि जो पूरा शुगर सिरप है वो कोट कर ले ब्रेड को। उसके बाद एक लेयर हमको व्हिप्ड क्रीम की डालनी है और सारे ब्रेड्स के साथ में हमको सेम स्टेप रिपीट करना है, पहले शुगर सिरप और उसके बाद व्हिप्ड क्रीम। तो ये हमने फिर से शुगर सिरप डाला, व्हिप्ड क्रीम डाला और ऊपर में लास्ट वाला ब्रेड हमने प्लेस कर दिया। अब इसके ऊपर फिर से शुगर सिरप और व्हिप्ड क्रीम। अब हमको इस व्हिप्ड क्रीम को चारों तरफ अच्छे से फैला लेना है। इसे एक फ्लैट नाइफ या स्पैचुला की हेल्प से हम स्मूथ कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा क्रीम नीचे फैल गई है वो साफ़ कर लेंगे ताकि Chocolate इसमें चिपके नहीं। और अब हमने जो Chocolate स्क्रेप करके रखा था वो भी इसमें अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। अब मैंने एक पाइपिंग बैग में व्हिप्ड क्रीम भर ली है और उससे मैं इस तरीके से दो डिज़ाइन बना लूँगी और नीचे भी इस तरीके से मैं डिज़ाइन बना लूँगी। आप अपने हिसाब से कुछ भी डेकोरेशन इसमें कर सकते हैं। और ये लास्ट में मैं इसमें ऐसे Cherry लगा दूँगी। अब केक बन चुका है, लेकिन इसको हमको थोड़ी देर फ्रिज में रखना है, तो 20 मिनट्स के लिए हम इसको फ्रिज में रख देंगे। आधे घंटे के बाद मैंने फ्रिज से केक निकाल लिया है और अब इसके हम दो पीसेस कर लेंगे। तो देखिए बहुत ही अच्छे से ये जो लेयर्ड केक है हमारी वो रेडी है, बहुत यमी है और बहुत सॉफ्ट है। तो ये थी हमारी इजी सी instant bread cake की रेसिपी। ऐसी ही रेसिपीज़ के साथ मैं आपको नेक्स्ट टाइम फिर मिलूंगी। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।